तो देखिए आज में आपके लिए जो लेके आई हूँ वो एकदम अलग सा है और मैं आपको बता दो यह मेरी है ना थ्री नहीं बलकि फॉर प्लाई की बूल है ठीक है और मेरा जो किरोशिया नमर है वो एक सिकेंड यह मेरी है ना हमेशा की बात की दिखता ही नहीं है यह देखिए ठीबॉइंट फाइफ जिरो एमम का किरोशिया है ठीक है तो यह देखिए अब मैं इसे बनाना शुरू करती हूँ इसके बनानी के लिए परस के लिए इतना आसान सा है कि आप ना कोई भी सिर्फ ह लेंगे ठीक है तो यह इस तरह से इसमें हमें चैन बना लेंगे तो जो इसकी हमें टोटल चैन बनानी है वह हम इसमें बताते हैं उतनी बनाएंगे तो अपी बना लेते हैं फिर दिखाते हूं आपको तो यह देखिए इसमें हमने 40 चैन बनाई है ठीक है 40 चैन बनाने के ब अब तरह से टीक है एacio यह देखें ऐसेleyeए को पूरे के पूरे में बना लेंगे तो यह पूरे में बोना के फिर मैं आपको दिखाते हूं नहीं जो देखिए इस तरह से हमने पूरे में यह हाफ को बना लिया है እ उसके बाद में हम यहाँ पे एक चैन लेंगे और एक चैन लेके इस तरह से पलट लेंगे और अब इसमें नॉर्मली हमें इस तरह से हाफ डबल क्रोश्या बनाते जाना है ठीक है देखिए ऐसे पूरे में इसी तरह से हाफ डबल क्रोश्या हमें बनाना है और इसी तरह से इसकी थर्ड लाइन बनानी है तो ऐसे ही बनाते चले जाएंगे ठीक है तो इसे कितना बड़ा करना है उसके बाद मैं दिखाती हूँ ऐसे ही आप इसमें लाइन बना लीजिए फिर मैं आपको तो यह देखिए इस तरह से मैंने इतना बना लिया है अगर मैं आपको लाइन बताओं तो एक दो तीन चार पांक छे साथ आठ नो दस दस लाइने हमने की हैं और इसमें मैं एक और आपको बात बता दू कि जितनी लंबाई आपको पर्स की रखनी है मतलब ऐसे ऐसे करके जित इसनी ऐसे करके उचाई मतलब आपको रखनी है पर्स की उतना ही आपको यह रखना होगा ठीक है आप बस यह चोटा सा मेनेजमेंट ध्यान रखेंगे तो ठीक होगा अब हमें इसमें ना क्या करेंगे देखिए यहां पर इसे ऐसे ही निकाल लेंगे और अब यह अगले वा यह हम आठ में करेंगे तो यह तीन हो गया चार पांच छे साथ और यह आठ ठीक है आठ में हो गया अब हम यहां पर एक चैन लेंगे और यह अगली चैन में डालके हम इस तरह से हाफ डबल क्रोश्या बनाते जाएंगे ठीक है इस तरह से यह हम हाफ डबल क्रोश्या बनाएंगे और इधर से भी हम आठ यह साथ दबल क्रोशया छोड़ देगी ठीक है और यहां पर हम strip मैंने आपको बताया थी था तीनों फंदे जो हम एक साथ निकाल हैं वह हमारा हाफ डबल क्रोशय होता है कभी-कभी जब हम बोलते रहते हैं तो एकदम से मुझ से १क魔295 कष को डबल sheriff क्रोश निकल जाता हैं लेकिन आप जब देखेंगे न तो यह आपको समझ आएगा कि हम क्या बना रहे हैं और ये देखने से ही बहुत अच्छे से समझ आ जाता है हर चीज तो आप इसे इस तरह से पूरा बना सकते हैं ठीक है तो ये यहां तक हम बना लिया है देखे इस तरह से ठीक है और ये लास्ट के ये एक दो तीन, चार, पान छे, साथ, आठ ये यहां तक हमें बनाना है ठीक है ये हो गया ये यहां तक हमें बीच वाले पार्ट में बनाना है इधर से भी छोड़ना है और इधर से भी छोड़ना है ठीक है अब हम इसे पलटेंगे और पलटके एक चैन लेंगे फंदे में डालेंगे और एक हाफ डबल क्रोश्या ऐसे ही इसमें हाफ डबल क्रोश्या बनाते जाएंगे ठीके और जैसे हमने ये बनाया था ना ऐसे ही इसके उपर लाहिने बनाती जाएंगे तो यह जितनी हमें बनानी है उतनी बनाके फिर दिखाती हूँ आपको तो यह देखिए यह इस तरह से हमारा बन गया है जैसे हमने यहाँ पे यह दस लाइने ली थी ठीक है यह हमने दस लाइने ली थी तो समझेंगे तो उस से हमें न 5 लाइने जादा वनानी है ठीक है बस यह ध्यान रखना something हमने यहाँ पे लाइने वनाई है उससे पाश लाइने जादा अम यहाँ पे वनाएंगे अब हमें क्या करना है वो देखिए यहां तक हमारी बन चुकी है अब यह चैन लेके एक अब हमें क्या करना है वो आप द्यान से देखिए यह एक दो यह दो हम छोड़ देंगे और इस तरह से करेंगे स्किप करने के लिए यह इसमें लिया यह दो और यह तीन ठीक है यह तीन उसमें ले लिया और इन सब को एक साथ ऐसे निकाल देंगे ठीक है उसके बाद में अगली चैन में डालेंगे और वो ही हाफ डबल क्रोश्या बनाते जाएंगे ठीक है यह देखिए इस तरह से यह हम हाफ डबल क्रोश्या यहां पर इस तरह से बनाते चाहिए इस तरीके से हाफ डबल क्रोश्या बना लेंगे और लास्ट में भी हम ऐसे ही दो स्किप करेंगे ठीक है यह देखे इस तरह से यह लास्ट के एक दो एक मिनिट यह भी कर लेंगे यह दो हो गए तो यह इसकी शेव सही लाने के लिए लास्ट वाले में डालके हम ऐसे ही इसे निकाल देंगे ठीक है अब हम दूसरी साइड में ऐसे आएंगे और इसमें हमें एक स्किप करना है ठीक है तो बिना चैन लिए ही इसमें एक में डालेंगे दूसरे में और इन दो को हम एक कर लेंगे ठीक है एक स्किप हो गया अब हम ऐसे ही यहां पे इस तरह से half double crochet बना लेंगे फिर से हम एक इधर से ना दो का एक कर लेंगे इधर से एक मतलब कम कर देंगे ऐसे ही इसमें ना थोड़ा उपर तक चार से पांच लाइने बनाएंगे ठीक है इसी तरह से तो यह बना के फिर दिखाती हो मैं आपको तो यह देखे इधर साइड में हम फिर से यहां पे यह एक करेंगे और लास्ट वाले में ऐसे ही डाल के इसे निकाल देंगे तो skip हो गया उसके बाद में ये देखे इसमें ऐसे डाल के इसमें ये एक हम दो का फिर से ये तीन का हम एक करेंगे एक तो ये हमारा होई जाएगा तो ये एक हमारा skip हो जाएगा ठीक है तो यह इस तरह से हम इसमें एक एक दोनों तरफ से स्किप करते चले जाएंगे ठीक है ठीक है तो यह देखें यह कुछ इस तरह का बनेगा तो ऐसे ही करते हुए हम इसमें उपर की चार माश लाहिने बना लेते हैं फिर दिखा लेते हैं तो यह देखिए इस तरह से करते हुए ही मैंने न साथ लाहिने बनाई है यहाँ ठीक है तो साथ लाहिने बनाके यह पूरा होगे अब हम यही पैसे कट कर देंगे ठीक है अब यह हमारा कुछ इस तरह का तो यह देखिए यह हमारा कुछ इस तरह का बन कहना पूरा तयार होगा है ठीक है यह देखिए और यह उपर से ऐना ऐसा है थोड़ा सा थोड़ा सा ट्रेंगल सेप में है ठीक है अब हम इसे जोड़ेंगे बर्स को जोड़ने के लिए हमें क्या करना है देखिए यह जो हमारा ये वाला हिस सा है, इसे इसके अंदर इस ताहँ से यहाँ पे अटेच करेंगे, तो यह देखिए इस तरह से यह पूरा बन गहा आँग अब हम इसे itet terini शुरू करेंगे तो ये इधर से और इधर से दोनों तरफ से लेके हम पहले इसमें नौट लगा लेंगे और इसे हम इस तरह से जोइंट करेंगे ठीक है तो हम ये क्या करना है देखे एक इधर से पंदा लेना है एक इधर से ठीक है और इन दोनों को लेके एक साथ जोइंट कर लेंगे ठीक है ऐसे ही फिर आगे में करना है ऐसे और ये लास्ट तक हम ऐसे ही जोइन्ट करेंगे दिखें और ये यहां पर यहां तक हो गया ये और यहां तक हो गया अब हमें क्या करना है देखें ये ये वाला जो है ये इस तरह से पकड़के यहां पर करेंगे ठीक है ? देखें मैं आपको दिखा दूँ पहले हम ने ये वाला इधर से सील लिया फिर हम इस वाले को ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ पे इसे मतलब जॉइंट करते वे चले जाएंगे अगर आप चाहें तो सुईंसे इसे सिल भी सकते हैं तो यह इस तरह से इधर साइड आएंगे और इसे यहाँ पे इसे सिलना, मतलब जॉइंट करना शुरू कर देंगे इस तरह से, ठीक है यह होगा, ऐसे ही यह उपर तक कर लेंगे, यहां तक, ठीक है, जॉइन करने के बाद, फिर हम यह दूसरी साइड में आएंगे, यह देखें, यहां पे भी हम इसमें न, सेम तरीके से करेंगे, पहले यह इधर तक से जॉइन करेंगे, और फिर यह वाला यहां तक जॉइन करे ठीक है ये वाला ठीक है तो ये पूरा करके फिर मैं दिखाते हूं आपको तो ये देखे हमने न यहां से ये इधर साइड से भी और इधर साइड से भी दोनों तरफ से हमने सीर लिया है अब मैं आपको दिखा दू कि इसे सीधा करके कि ये कैसा लगने मिला है सीधा करके ये देखे कुछ इस तरह का हमें दिखाए देखा ठीक है ये देखे और ये हमें बिग्कुल ऐसे सीधा खड़ा भी हो सकता है अब हम ये इस कहना ऊपर का लगाएंगे तो इसमें हमें क्या करना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ कि आगे हमें अब आगे करना क्या है तो पहले हमें क्या करना है देखे ये हमने यहां तक सील लिया था और इसमें हम आ गई हैं तो हम इसमें क्या करेंगे इस तरह से ले हुआ है इस पर हम पहले कर लेंगे और फिर half double crochet इसके पूरे में हम बना लेंगे ठीक है हर एक उसमें डालते हुए इस तरह से half double crochet बनाएंगे ठीक है यह देखे इस तरह से यह पूरे में यहां तक बना के और फिर इधर साइड भी पूरे में बना लेंगे तो यह पूरे में half double crochet बना के फिर मैं दिखाती हूँ कि आगे हमें क्या करना है ठीक है तो यह देखे हमने पूरे में half double crochet बना लिया है उसके बाद में हमें यहां से पल्टेंगे एक चैनल लेंगे और फिर से सभी में डालते हुए एक एक half double crochet हम बना लेंगे ठीक है इस तरह एसे ही हम दो से तीन लाइने इसमें बनाएंगे तो यह बना के फिर दिखाती हूँ मैं आपको तो ये देखें इस तरह से हमने इसमे ना तीन लाइने बना ली है तीन लाइने हमने क्यों बना ही है वूँ आपके जैए आपके बताऊंगी क्योंकि इसे यहाँ पे हम बरतने जब करेंगे और ये उस तरह से बंद होगा तो यह विक्कुल एकदम perfectly बन के तयार होगा तो यहाँ पर अब हमें इसमें उपर के design के लिए कोई भी दूसरा color ले लेंगे मैंने white लिया है क्योंकि मुझे white मेरे पास इसी size में था तो मैंने white ले लिया तो यह हम white one इसमें जोड देंगे जोडने के बाद अब हम यहीं पर डाल के एक simple crochet बनाईंगे और simple crochet बनाने के बाद देखिए हर एक में डालते में इस तरह से पहले एक half double crochet ठीके half double crochet फिर यह देखिए इस तरह से half double crochet बना लियाँ दो उसके बाने एक, दो, तीन बनाएंगे और ये last वाले में डालके इसे ऐसे ही निकाल देंगे तो ये चोटा सा कंगुरा बन जाएगा फिर अगले वाले में डालके फिर से half double crochet दूसरे वाले में डालके फिर से half double crochet और फिर से तीन चेन ठीक है last वाले में डालके इसे निकाल देंगे और इसके अगले वाले में फिर से इसी तरह से half double crochet बनाएंगे ठीक है तो ऐसे ही हर दो half double crochet के बाद इस तरह का एक कंगूरा बनाएंगे तो ये पूरे में कर लेंगे लास तक फिर में दिखाते हूं तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये पूरा का पूरा बनके तयार हो गया है अब हमें इसमें इसकी बैल्ट बनानी है यह देखिए इस तरह से यह हमारा काफी बड़ा और सुन्दर सा पर्स बनके पूरा रेडी हो गया है और इसमें हमें यहाँ पे एक बटन या टीच बटन लगाएंगे जिससे यह ऐसे बंद हो जाएं तो यह मैं जो इसकी बैल्ट बनाऊंगी वो भी मैं वाइट से ही बना रही हूँ ठीक है क्योंकि कंट्रास में थोड़ा कलर लगाने पे जादा अच्छा लगता है तो यह इस तरह से बैल्ट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा यह देखिए इसी में डालके हम एक सिंपल क्रोश्या बनाएंगे और फिर देखिए फर्स्ट वाले में यह दो फंदे दिख रहे हैं ना उसमें से फर्स्ट वाले में निकालके और फिर यह दोनों को सिर्प पहलेवात इसे निकालेगे और इन दोनों को इस तरह से निकाल देंगे ये देखिए । डबल होगया अब हमें इसमें क्या करना है यह एक दो तीन तीन बनाने के भाद है किर से रास्ट वाले में डालना है इसे खीछना है aare यहाँ पे इस तरह एब निकाल देगे तो ऐसे करके न हमें ये पूरी के पूरी बैल्ट बनानी है तो पूरी बैल्ट बना पर दिकाते हूं तो ये देखिए इस तरह से हैं मैंने ये पूरा का पूरा बना के तयार कर लिया है इसमें इतनी बड़ी मैंने ये बनाई है बैल्ट बनाई है और ये दूसरी तरफ में इस तरह से डाल के हम नॉट लगा देंगे ठीक है तो ये देखिए हमारा पूरा पार्स बन गया ऐसे तयार हो गया है अगर हम दिखाएं तो ये अराम से ऐसे भी रख सकते हैं और ये नीचे से एक दम प्लेट सा है जिससे अराम से रखा जा सकता है और अगर हम अंदर से दिखाएं तो इसके अंदर काफी स्पेस है इतना स्प आपने जितने लेडिस के जरूत होती है उतने रख सकते हैं और ये बड़ा ही संदर सा प्यारा सा बन के तयार हुआ है आपको ये कैसा लगा है मुझे कमेंट करके जरूर बताना मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ है और मेरे पास ये वाली उन भी रखी हुई थी ये भ कमेंट करके जरूर बताना बाई